नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा। सभी व्रतों में सर्वश्रेष्ठ एकादशी का व्रत ऐसा कहा जाता है कि अगर कोई व्यक्ति बाकी सभी व्रत और उपवास नहीं कर पाता है तो भी यदि वह सिर्फ एकादशी व्रत का पालन करे तो उसे बाकी सभी व्रतों का पालन करने की आवश्यकता नहीं रह जाती है। कारण यही है कि सामान्य रूप से किए जाने वाले बाकी सभी व्रत और उपवास मनुष्य को भौतिक सुख समृद्धि देने की बात करते हैं, लेकिन एकादशी का व्रत मनुष्य को भौतिक सुख समृद्धि वृद्धि तो देता ही है, अभी तो उसके साथ साथ परम आध्यात्मिक होता है। इसलिए अगर कोई मनुष्य इस भौतिक बंधन से मुक्ति प्राप्त करना चाहता है तो वह एकादशी का व्रत का पालन अवश्य करना चाहिए। तो चलिए इस निर्जला एकादशी के उपलक्ष्य में हम एक महत्वपूर्ण और अनसुनी पौराणिक कथा का श्रवण करते हैं और इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस कथा के बाद आपके लिए एक विशेष समाचार है। तो चलिए आरंभ करते हैं। प्रत्येक वर्ष सर्वश्रेष्ठ ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष में आती है निर्जला एकादशी। इसे पांडव निर्जला या भीमसेनी एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। यह वर्ष की सबसे बड़ी है। वैदिक शास्त्रों के रचयिता व्यास मुनि कहते हैं कि जो भी व्यक्ति इस एकादशी का अगर पूर्ण श्रद्धा और नियम से अन्न जल का त्याग करके पालन करता है तो उसे वर्ष की सभी एकादशी करने का पुण्य फल अपने आप मिल जाता है। और इस कथा का वर्णन आता है यह गुरु पुराण में। हम सब जानते हैं कि पक्षीराज गरुड़ भगवान श्री हरि के वाहन हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं उन्हें इस महान सेवा और पद की प्राप्ति कैसे हुई थी? तो सुनिए। पक्षीराज गरुड़ के पिता हैं ऋषि कश्यप और उनकी माता का नाम विनता है। एक दिन विनता और ऋषि कश्यप एक दिन जा घोड़े और उच्च श्वासती पर जा रहे थे तो उन्होंने देखा कि कपटपूर्वक विनता से कहा कि उसकी पूंछ का रंग काला है। इस बात पर दोनों में बहस हो गई और यह तय किया गया कि इस बात की पुष्टि की जाएगी और वह हारेगा वह दूसरे को दासत्व स्वीकार करेगा। अब देखिए कद्र ने चालाकी पूर्वक क्या किया। उन्होंने संतानों को जो कि सर्प थे उन्हें उस घोड़े की पूंछ पर लिपट जाने के लिए कह दिया। पुष्टि की जाए तो उसकी पूंछ सच में काले रंग की दिखे और अपनी माता की आज्ञा पाते ही सभी सर्पों ने ऐसा किया और परिणाम स्वरूप गरुड़ की माता विनता यह शर्त कर हार गई और उन्हें कद्रू की दासी बनकर रहना पड़ा। इस बात से दुखी होकर उन्होंने अपनी माता को इस दासता से मुक्त कराएंगे, इसलिए उन्होंने दारुता जाकर पूछा कि अपनी माता को दासता से मुक्त कराने के लिए क्या कीमत करनी पड़ेगी। कद्रू भी चालाक थी, वह चाहती थी कि विनता सदैव उसकी दासी बनकर रहे, इसलिए उसने गरुड़ को एक असंभव कार्य सौंपा और वह कार्य था देवलोक में अमृत के कलश को लेकर आना। गरुड़ ने अपने पिता के मार्गदर्शन में इस असंभव कार्य को संभव बनाने का निर्णय ले लिया।
देवलोक में जाकर अनेक संघर्षों के पश्चात वह उस अमृत कलश को धरती पर लाने में सफल हो गए और इस प्रकार उन्होंने अपनी माता विनता को कद्र के दासवा से मुक्ति दिलाई। जब भगवान श्री विष्णु ने गरुड़ के इस महान पराक्रम, बुद्धि, चतुरता और विनम्रता को देखा तो उन्होंने उसे अपने वाहन बनाने का प्रस्ताव रखा। गरुड़ ने सौभाग्य की बात थी और उन्होंने बड़ी ही प्रसन्नतापूर्वक इस सेवा का स्वीकार किया। एक दिन गरुड़ और भगवान श्री विष्णु के बीच कुछ संवाद हो रहा था। उस समय गरुड़ ने भगवान श्री हरि से पूछा, भगवान, मैंने सुना है कि सभी व्रतों में एकादशी तिथि आपको सर्वाधिक प्रिय है, लेकिन कई बार इस एकादशी तिथि के दिन को लेकर अनेक भ्रांतियां फैली रहती हैं, तो आखिर कौन से दिन इसका पालन करना चाहिए, इस विषय में मैं जानना चाहता हूँ। इसके उपरांत इस एकादशी तिथि के महत्व के विषय में भी जानने के लिए उत्सुक हूँ। हे प्रभु, यदि आप मुझे योग्य समझते हैं तो कृपा कर इस एकादशी के मार्गदर्शन प्रदान करें। गरुड़ की विनम्रता और जन कल्याण युक्त जिज्ञासा देखकर भगवान श्री विष्णु ने कहा, हे पक्षीराज, यह सत्य है कि मास में दो बार यानी शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष में आने वाली एकादशी तिथि मुझे सर्वाधिक प्रिय है। एक समय इस पृथ्वी पर महान राजा मांधाता ने इसी एकादशी व्रत का पालन करके पुण्य अर्जित किया था और उसके परिणाम स्वरूप उन्हें संपूर्ण पृथ्वी का एक चक्री साम्राज्य प्राप्त हुआ था। इसलिए प्रत्येक व्यक्ति अपने जीवन के परम लक्ष्य आध्यात्मिक जीवन में उन्नति हेतु इस एकादशी का व्रत अवश्य करना चाहिए। और रही बात एकादशी तिथि के सटीक पालन के दिन की, तो ध्यान पूर्वक सुनो। एक समय धृतराष्ट्र की पत्नी धारी ने दशमी विद्या एकादशी का पालन किया था। उसी के फलस्वरूप उसके सभी सौ पुत्रों का विनाश उसके जीवन काल में ही हो गया था। और इसलिए किसी भी व्यक्ति को दसवीं विधवा विद्या एकादशी का पालन नहीं करना चाहिए। द्वादशी के साथ जो एकादशी आती है उस एकादशी तिथि में भगवान श्री हरि का शयन रहता है, लेकिन जो दशमी युक्त एकादशी होती है उसमें असुरों का शयन रहता है, इसलिए उसका पालन नहीं करना चाहिए। ऐसे समय में व्यक्ति को द्वादशी के दिन एकादशी का पालन करना चाहिए। यदि एकादशी तिथि एक कला मात्र गणना में भी रहती है तो द्वादशी युक्त एकादशी को ही यह व्रत उपास्य है। यदि कभी एकादशी द्वादशी और विशेष रूप से त्रयोदशी तिथि में भी एक दिन में आ जाए तो इन तीनों तिथियों से मिश्रित यह तिथि व्रत करने योग्य होती है, क्योंकि ऐसी तिथि मांगलिक एवं सभी पापों का विनाश करने में सक्षम होती है। किंतु दशमी से युक्त एकादशी का व्रत कभी भी नहीं करना चाहिए। प्राचीन समय में महाराज रुक्मा भी एकादशी के दिन रात्रि में जागरण, भगवत कथा का श्रवण और भगवान श्री गदा विष्णु का पूजन करते हुए वर्ष की सभी एकादशियों का पालन करते थे और इसके फलस्वरूप उन्हें इस भौतिक मुक्ति प्राप्त हुई थी। तो यह थी निर्जला एकादशी की महिमा। मंडन करती हूँ कि कथा अब जैसे कि हमने इस वीडियो की शुरुआत में कहा था कि इसके अंत में स्पेशल न्यूज़ है, तो जैसा कि आप जानते हैं हम इस बहुत बड़े एमिनेशन प्रोजेक्ट पर, तो आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और, और नोटिफिकेशन का दबाइए ताकि आप तक और भी वीडियो आ सके और हमारी लाइव वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। तो धन्यवाद।